जो भारतिय जनता पार्टी के नेताओं ने राष्टवादी कांग्रेस के नेताओं के ओपर गईर्वेवार भरष्टाचार के आरोप के थे कई मंत्रियों को भरष्टाचार के आरोप में घेरा भी था कई का राजिनाबा भी मंगा था और कई के ओपर में केसिस भी दाखिल किया था सत्रमते संभाजी नकर में उन्होंने एक बैल गाड़ी में सारे काख़ाद रखके वो ये काख़ाद पुरावे है करके सबूत है करके वो जिला दिकरी को जेती कि भी इसकी इंक्वाईरी कीजिए इसमें सत्तर अजार करोड रुपे का घोटाला हुआ है और इस डंग से उन्होंने बड़ा ये विक्या था मैं भी उसमें सामिल था तो उस समय ये जो धिया था अभी वही लोग जिनके उपर इन्होंने आरोब किये थे जिनके उपर ये भ्रष्टा है करके बार-बार ये बोलते थे उन्ही के साथ उन्होंने आज सरकार बनाई है सरकार में आने के बाद ये सारे के सारे अमरुत नोनी पावर प्लस या मध्यास लेले आ नोनी फड़ा मुड़े ते फक्ता आपली इम्यूनिटी वाडवत नहीं तर दिवस भर आपली आला ताज़त तवा न ठेउतों माजा उत्तम आरोग्या चिनास अमुरुत नोनी पावर प्लस जो उनोंने भरष्टाचार क्या रूके ते सारे लोग जो है वो क्लीन हो गए भारतिया जनता पार्टी के वासिंग मसीन में डाले और सबको क्लीन कर दिया चलो पार्टी के वासिवस भाज़ूपना आरोप के ले ले चात्यास मंत्रयान वरो अता त्यास नेतान वरो पर राश्टावादी चा सत्य-सत्यास में ड़े किला सा आरोप खरसे ने किला भंडारे जी उध्रन भंजे शीचो विस्तास